नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको एग्जाम की ड्यूरेशन में किस तरह की डाइट को फॉलो करना चाहिए। तो दोस्तों, हम देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा एक एक चीज़ जिसकी मदद से आप अपने एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाएंगे और साथ ही आप एग्जाम के कंप्लीट ड्यूरेशन में बहुत ही अच्छे से अपनी डाइट को, अपने बॉडी वेट को और अपनी कंप्लीट हेल्थ को मेंटेन कर पाएंगे। सो, जब भी एग्ज़ाम आता है किसी भी स्टूडेंट की लाइफ में तो वहाँ पर से थोड़ी सी टेंशन, एनजाइटी ये सब बढ़ने लगती है और यहाँ से आपके ऊपर एक एडिशनल प्रेशर भी ऐड होता है जहाँ पर आपको अपने एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स को स्कोर करना होता है। अब जब इतना ज़्यादा बर्डन किसी भी स्टूडेंट के ऊपर होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वहाँ पर उसकी बॉडी एकदम से हेल्दी रहे ताकि उसके ऊपर डिजीज़ का कोई और एडिशनल प्रेशर ना आ जाए। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि एग्जाम ड्यूरेशन में आपको किस तरह की डाइट को मेंटेन करना चाहिए और क्या-क्या खाना आप खा सकते हैं अपने स्टडी ब्रेक्स में। सिंस अब एग्जाम बहुत ज़्यादा पास में आ चुके हैं तो ये एक राइट टाइम होगा जब मैं आपको एक राइट डाइट बताऊं और अगर आप इस डाइट को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप अपनी एग्जाम के कंप्लीट ड्यूरेशन में एकदम हेल्दी रहने वाले हैं। और हाँ, एक और बात आपको ध्यान रखनी है कि जब आप इस डाइट को फॉलो करें तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कि आप जंक फूड से बहुत ज़्यादा दूर रहें, क्योंकि एग्जाम टाइम का सबसे बड़ा दुश्मन होता है जंक फूड। क्योंकि अगर आप जंक फूड खाएंगे तो वहाँ से आपकी बॉडी में बहुत ही अनईजीनेस सी आपको फील होगी, थकान बहुत जल्दी आ जाएगी, आप चीज़ों को भूलना स्टार्ट कर देंगे। तो इसलिए ये बेटर है कि आप जंक फूड से अपने आप को कुछ टाइम के लिए दूर रख दें। तो फर्स्ट पॉइंट है स्टे हाइड्रेटेड। देखो, कंप्लीट एग्जाम ड्यूरेशन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, मतलब हम प्रॉपर इंटरवल्स पर पानी पीते रहें। और यहाँ पर यह भी देखा गया है कि वाटर एक्सेलरेट करता है रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन को और जिस रेट पर हमारा ब्रेन इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है ये उसको भी बढ़ा देता है। सो डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहेगा कि अगर आप ब्रेक्स में पानी को कंज्यूम करें और अपने आप को कम्प्लीटली हाइड्रेटेड रखें तो इससे आपकी जो ब्रेन की फंक्शनिंग है वो भी एकदम फर्स्ट क्लास रहेगी और आप एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स को स्कोर कर पाएंगे। वहीं पर स्टडीज़ के अनुसार ये भी पाया गया है कि अगर आप अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड नहीं रखते, आप वहाँ पर पानी की कमी को होने देते हैं, तो इससे क्या होता है, आप बहुत ही ज़्यादा अनईजी फील करते हैं, आपको बहुत सी बार चक्कर भी आ जाते हैं। देन यहाँ पर जैसे आप पढ़ने बैठते हैं आपको थकान हो जाती है और फॉरगेटफुलनेस और स्लगिशनेस भी रहती है आपकी बॉडी के अंदर। सो यहाँ पर स्टडीज़ के अनुसार ये पाया गया है कि अगर आप 2 litres of water every day consume करते हैं तो डेफिनेटली आपकी बॉडी यहाँ से हाइड्रेटेड रहती है और आप जल्दी थकते भी नहीं हैं। सेकेंड पॉइंट है गो ईजी ऑन शुगर। तो जब एग्जाम आती है तो हम क्या करते हैं, जो भी शुगरी सब्सटेंस है उसको हमारी टेबल पर रख लेते हैं, क्योंकि बहुत सी बार ये पाया गया है कि जब हम शुगरी सब्सटेंस को कंज्यूम करते हैं तो इससे हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है और हम बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कर पाते हैं।
लेकिन ये एक बहुत ही बुरी आदत है अगर आप शुगर सब्सटेंसेस को अपनी टेबल पर रखते हैं, क्योंकि यहाँ से आपको इंस्टेंट एनर्जी तो मिल जाती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये आपके लिए बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं रहती है। और लॉन्ग टर्म से मेरा मतलब 50-100 साल नहीं, मतलब बिल्कुल आने वाले 5-10 दिनों में भी। और एक्सेसिव शुगर कंजम्पशन से आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो डिस्टॉर्ट हो सकता है और उसके बाद फिर आपको बहुत जल्दी यहाँ पर थकान हो जाएगी और इस कारण आप फिर अच्छे से स्टडी भी नहीं कर पाएंगे और इसका जो रिजल्ट है वो आपको अपने ग्रेड्स में देखने को मिल जाएगा। बहुत से बच्चों की एग्जाम में ये भी आदत रहती है कि वो पढ़ते पढ़ते चाय या कॉफ़ी को पीते हैं। अब चाय और कॉफ़ी में भी सेम यही चीज़ है कि आप उसको जैसे ही पीते हैं तो वहाँ से आपको इंस्टेंट एनर्जी तो मिल जाती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में फिर वहाँ पर कॉन्स्टिपेशन की समस्या, फटीग की समस्या और इस प्रकार की कई समस्याएं वहाँ पर उत्पन्न होती है। थर्ड पॉइंट है हेल्दी स्नैकिंग। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अपनी एग्जाम ड्यूरेशन में हो तो आप हेल्दी स्नैक्स को कंज्यूम करें, क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है हम हमारी टेबल पे बहुत सारा जंक फूड लेकर बैठ जाते हैं। उस टाइम पर तो हमें अच्छा लगता है कि चलो खाते खाते पढ़ भी रहे हैं, अच्छी पढ़ाई भी हो रही है, लेकिन उसके बाद क्या होगा, कुछ टाइम बाद ही हमें थकान महसूस होने लग जाएगी, क्योंकि जब आपकी बॉडी में अच्छा फ्यूल नहीं जाएगा तो आपकी बॉडी अच्छे से काम नहीं कर पाएगी। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप हेल्दी स्नैकिंग पर ध्यान दें और जो भी आपके स्टडी ब्रेक्स हैं उसके अंदर आप प्रोटीन रिच सोर्सेस को कंज्यूम करें। जैसे आप नट्स को कंज्यूम कर सकते हैं, आप योगर्ट ले सकते हैं, then आप एग्स को कंज्यूम कर सकते हैं। तो इस प्रकार की वेरियस यहाँ पर हेल्दी स्नैक के ऑप्शंस रहते हैं, आपको उनको कंज्यूम करना है instead of junk food. Next point है try green tea instead of caffeine. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत सी बार जब स्टूडेंट पढ़ाई करते हैं तो अपनी स्टडी टेबल पर चाय या कॉफ़ी को रखते हैं ताकि वो आराम से प्रोलॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तक स्टडी कर पाएँ। लेकिन ये एक अच्छी आदत नहीं क्योंकि लॉन्ग टर्म में इसके बहुत ज़्यादा आपको नुकसान हो सकते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं ग्रीन टी से, क्योंकि ग्रीन टी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स रहते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी रहती है जो कि आपकी बॉडी के डाइजेशन को भी अच्छा कर देती है और आपकी हेल्थ को भी मेंटेन करके रखती है, और इससे लॉन्ग टाइम में भी आपको कोई भी नुकसान नहीं है, उल्टा फायदा ही होने वाला है। लास्ट पॉइंट है लीफी ग्रीन्स। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आप इस कंप्लीट ड्यूरेशन के अंदर ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स को ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करें। आप पालक, मेथी, इन सभी को मतलब बहुत ज़्यादा कंज्यूम करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि जितना भी बॉडी के अंदर इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की कमी रहती है वो सब फुलफिल होगी और उसके बाद आपकी बॉडी एकदम एनर्जाइज रहेगी, आप पढ़ने के लिए मोटिवेटेड रहेंगे और बिल्कुल भी आपको यहाँ से थकान नहीं महसूस होगी। तो ये तो थे सारे डाइट से रिलेटेड टिप्स। और अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप यहाँ पर अपनी मेंटल हेल्थ का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, साथ ही प्रॉपर अमाउंट ऑफ एक्सरसाइज भी यहाँ पर आप करें अलॉन्ग विद डाइट, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। दोस्तों 6 दिसंबर को Unacademy प्लेटफॉर्म के ऊपर एक All India Test Championship होने वाली है जिसका नाम है Unacademy Ascend, और यहाँ पर क्लास 6 से लेकर क्लास 12 की ये चैंपियनशिप रहने वाली है। ये चैंपियनशिप कंप्लीटली फ्री है और इसमें आप रजिस्टर कर सकते हैं, लिंक्स आपको सभी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और यहाँ से आप 5 लाख वर्थ ऑफ स्कॉलरशिप को भी जीत सकते हैं।
आप इस वीडियो को Unacademy Aarogya पर देख रहे हैं और Unacademy एक ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है।
आप Unacademy पर सीबीएसई एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में। इसके लिए आपको एक प्लस सब्सक्रिप्शन लेना होगा। आजकल Unacademy ने अपने प्लेटफॉर्म पर एक आइकॉनिक प्लान भी इंट्रोड्यूस किया है, जिसके अंदर आप पर्सनल मेंटरशिप ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको पेरेंट टीचर कनेक्ट भी मिल जाएगा और यहाँ पर आपको स्टडी प्लानर भी मिलेगा, जिससे आप और भी बेहतर वे में अपनी पूरी तैयारी को कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप यूज़ कर सकते हैं कोड APSIRLIVE को और इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा Unacademy प्लस के सब्सक्रिप्शन को लेने पर।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को भी आप दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।